हमारा क्वेश्चन सिक्सटीन का कह रखा है, एक बॉडी है of ten K G mass tied one end of zero point three metre मतलब उसका रेडियस दे रखा है ऑफ अ वायर का, ठीक है। अभी पता नहीं है, बस लग तो ऐसे ही रहा है। उसके बाद और रीड करते हैं, is rotated in a horizontal circle, मतलब उसका रेडियस ही दे रखा है, क्योंकि जिसकी लेंथ दे रखी होती है और जब उसे हॉरिजॉन्टल सर्कल में घुमाया जाता है उसका मतलब ये होता है कि उसका रेडियस दे रखा है। आगे क्या लिखा है, the area of a cross section of wire दे रखा है is ten raise to minus three metre square और ब्रेकिंग स्ट्रेंथ दे रखी है। हमें निकालना है maximum angular speed that can be rotated, ठीक है। तो दोनों का फोर्स निकालो और फिर इक्वेट कर दो, ठीक है। तो पहले क्या क्या दे रखा है, पहले आपको दे रखा है यंग मॉडुलस, ठीक है, ब्रेकिंग स्ट्रेंथ को यंग मॉडुलस कहते हैं, four point three four, four point eight into ten raise to seven metre. ये यंग मॉडुलस नहीं है, ब्रेकिंग स्ट्रेंथ दे, स्ट्रेस दे रखा है, sorry sorry sorry, breaking stress दे रखा है, तो ये आपका स्ट्रेस है, सॉरी फॉर दैट, ये हो गया स्ट्रेस, ठीक है। स्ट्रेस दे रखा है four point eight into ten raise to seven newton metre पर न्यूटन मीटर पर सेक मीटर स्क्वायर, ठीक है। उसके आगे आपको क्या दे रखा है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन दे रखा है वायर का, एरिया कितना दे रखा है, एरिया दे रखा है आपको ten raise to minus six metre square, mass दे रखा है टेन के जी, रेडियस दे रखा है जीरो पॉइंट थ्री मीटर, ठीक है। ये चार चीज दे रखी है। तो बेसिक फॉर्मूला पहले निकालो, stress is equal to force upon area होता है, ठीक है। तो इससे जो एरिया निकलेगा वो क्या होगा, फोर्स इनटू एरिया, मैं वैल्यू नहीं डाल रहा, stress, stress is equal to force upon area, pressure की तरह ही होता है एक तरह से। तो force is equal to one point eight into ten raise to seven into area six into ten raise to minus six, ठीक है। तो इसे सॉल्व करेंगे तो क्या आएँगे, आ, इसे सॉल्व करेंगे तो फोर्टी एट आ रहा है, फोर्टी एट न्यूटन। फोर्स तो निकल गया। अब दूसरा सेंट्रपीटल फोर्स, ठीक है, जो रोटेट कर रहा है, उसका फॉर्मूला क्या होता है, सेंट्रपीटल, सेंट्रपीटल फोर्स का फॉर्मूला लगाओ, कैपिटल एफ लगा दे, सेंट्रपीटल लिख दिया, वो होता है एफ आर ओमेगा स्क्वायर। एक और होता है एक्सेलरेशन के बेस में भी होता है, बस मैं एंगुलर वेलोसिटी पूछी है तो मैं एंगुलर वेलोसिटी के हिसाब से लगाऊँगा, ठीक है। इसे 48 तक, 48 म्यूट कर दे, ठीक है। तो यहाँ से स्टार्ट, मास कितना दे रखा है वायर का, टेन के जी, रेडियस कितना दे रखा है zero point three into omega square is equal to forty eight newton.
तो ओमेगा स्क्वायर क्या होगा, forty eight upon ten into zero point three, तो ऊपर गया टेन, टेन से टेन कैंसिल, थ्री से डिवाइड सिक्सटीन थ्री या फोर्टी एट, तो एंगुलर वेलोसिटी हो जाएगी अंडर रूट का दर गया फोर रेडियन पर सेकेंड। शायद मेरा फोर रेडियन पर सेकेंड दिखा नहीं होगा जब मैं आपको सॉल्व कर रहा हूँ, सॉरी फॉर that, मैं हमेशा ऐसी गलतियाँ करते रहता हूँ। बस यहाँ तक सारे क्वेश्चन सॉल्व हो गए होंगे, मतलब सा-, सारे क्वेश्चन नहीं, एक ही क्वेश्चन करा रहा हूँ, ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा। तो कोई डाउट हो तो कमेंट करके पूछना, सारे डाउट क्लियर कराएंगे। So bye bye and have a nice day.